हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने health Gyan चैनल पे। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी जो लोग मोटापे के शिकार हैं उनको गन्ने का जूस पीना चाहिए या नहीं। गन्ने के जूस में स्वाद और मिठास का अद्भुत मेल होता है, हर कोई इसका स्वाद लेना चाहता है। आइए जानते हैं गन्ने के जूस के बारे में कुछ खास बातें। गर्मियों के मौसम में सबसे ज़्यादा कोई जूस पिया जाता है तो वह है गन्ने का जूस। लेकिन गन्ने के जूस को क्या डायबिटीज़ के मरीज पी सकते हैं? यह सवाल हर एक के मन में होता है। डायबिटीज़ के मरीजों की संख्या भारत में लगातार बढ़ रही है। गन्ने का जूस पिए या ना पिए, ये सवाल उन लोगों का भी होता है जिनके परिवार में कोई डायबिटीज़ का रोगी रहता है। डाइट एक्सपर्ट की माने तो जो लोग डायबिटीज़ के शिकार हैं उनको गन्ने का जूस नहीं पीना चाहिए, क्योंकि गन्ने के जूस में पर्याप्त मात्रा में शुगर पाया जाता है जो डायबिटीज़ मरीज के शुगर लेवल को बढ़ा देता है। डायबिटीज़ मरीज़ों के अलावा जिनको बार-बार खांसी या बलगम की समस्या रहती है उनको भी गन्ने का जूस नहीं पीना चाहिए। गन्ने का जूस पीने से कफ की समस्या बढ़ने लगती है और लोगों को और भी गंभीर बीमारियां हो सकती है। जो लोग पेट की बीमारियों से परेशान रहते हैं उनको भी गन्ने का जूस पीना नहीं चाहिए। गन्ने के जूस का अधिक सेवन करने से लोगों में पेट के कीड़े भी बढ़ जाते हैं, इसलिए अगर कोई पाचन संबंधी परेशानी है तो गन्ने का जूस नहीं पीना चाहिए। जो लोग वर्कआउट और एक्सरसाइज नहीं करते हैं उनको भी गन्ने के जूस का अधिक सेवन नहीं करना चाहिए। गन्ने के जूस में बहुत ज़्यादा मात्रा में कैलोरीज और शुगर होती है जो नुकसान पहुंचा सकता है। दोस्तों, हेल्थ से जुड़ी ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।